AI की मदद से क्या क्या नहीं कर सकते। AI की मदद से हम किसी के कपड़े भी बदल सकते हैं। वो कैसे दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए एक बिजनेसमैन आपको दिखाई दे रहे हैं। मैं इनको बिजनेसमैन से पुलिसमैन बना के अभी दिखा रहा हूँ। तो पहले मैंने यहाँ पे इनका पूरा का पूरा कोड सेलेक्ट कर लिया। अब मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ ऐड पुलिस जैकेट और मैं यहाँ पे जनरेट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 3 2 1 एंड बूम। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों ये पुलिस के जैकेट में कन्वर्ट हो चुका है, राइट। ओके, क्या बात है, ये बिजनेसमैन से पुलिसमैन बन गए। कैसे, अगर आप जानना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। AI की मदद से हम ढेर सारी चीज़ें कर सकते हैं और एडोबी ने लेके आया है ये स्पेशली है जो कि है Generative Fill के नाम से, या फिर आप इसमें खुद के इमेजेस भी तैयार कर सकते हैं। जैसे मैंने एक डिस्कॉर्ड जो है उसके ऊपर वीडियो बनाया था, वैसे कुछ यहाँ पे हम बनाने वाले हैं। तो इंटरेस्टेड तो वीडियो एंड तक देखिएगा। सीधी बात, नो बकवास। मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो दोस्तों जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपको दिखाया, मैंने कपड़े बदल के दिखाए हैं। ओके, ऐसे बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, लेकिन उसे करने के लिए करना क्या है, बेसिकली आपको पहले सर्च करना है firefly, जो कि है एडोबी की तरफ से नया टूल firefly. बस गूगल पे इतना ही सर्च कीजिए। firefly सर्च करते ही आपको एडोबी की तरफ से एक नीचे ऑप्शन मिल जाएगा adobe firefly. ये दिखाई दे रहा है एडोबी, याद रखिए adobe firefly, एडोब बोलो एडोबी बोलो, उस पर क्लिक करो। एक्सप्लोर firefly बीटा वर्जन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा, जहां पे आपको ट्राई दिस आउट करके ऑप्शन दिखाई दे रहा है और नीचे आपको टेक्स्ट टू इमेज दिखाई दे रहा है, Generative Fill दिखाई दे रहा है, टेक्स्ट इफेक्ट दिखाई दे रहा है। ढेर सारे अलग-अलग ऑप्शंस इन्होंने AI की मदद से यहाँ पे आपको लॉन्च करके दिए है। एडोबी पीछे क्यों रहेगा भाई, उन्होंने भी अपना AI टूल यहाँ पे लॉन्च किया है। अब आपको, अ, बहुत सारे फोटो एडिट करने के लिए फोटोशॉप जनरली इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, background रिमूव करना है तो डायरेक्टली आप इसकी मदद से कर सकते हैं। background में इमेज रिप्लेस करें तो इसकी मदद से आप कर सकते हैं आसानी से। छोटे मोटे कामों के लिए यहाँ पे फोटोशॉप की आपकी ज़रूरत नहीं, और बहुत सारे बड़े काम भी यहाँ पे होते हैं, जैसे कि नया इमेज जनरेट करना। Let me tell you guys how it is. Here I am going to tell you, try this out में यहाँ पे जनरेट बटन आपको दिखाई दे रहा है, मैं इस पे क्लिक कर रहा हूँ। टेक्स्ट टू इमेज हम बना के देखते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने कुछ ऑलरेडी इमेजेस बनी बनाई आ रही है जो लोगों ने ऑलरेडी यहाँ पे बनाई है और यहाँ पे ये अपलोड कर दी है, मतलब बेसिकली रेडी कर दी है और पब्लिश कर दी है एडोबी ने। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इस तरह की इमेजेस आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं AI की मदद से। ये इमेज कहीं पे भी अवेलेबल नहीं, जनरेट की हुई है। तो मैं एक इमेज जनरेट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट लिखूंगा, यहाँ पे कमांड लिखूंगा, एक प्रॉम्प्ट आपको लिखना है। जैसे मैं चाहता हूँ wooden house in the middle of lake, also add a boat in the lake and mountain around the lake. क्या ऐड करना है मुझे, एक वुडन हाउस चाहिए जो कि तालाब के बीच में चाहिए और उसमें बोट भी चाहिए, साथ में उसके आजू बाजू में पहाड़ चाहिए। तो लेट्स सी गाइस जनरेट करता है कि नहीं। मैं जनरेट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ and here it is. It will take some time to identify your कमांड जो आपने दिया है और उसके अकॉर्डिंग वो यहाँ पे इमेज जनरेट करेगा। एंड इमेज का रेशियो जो फिलहाल जनरेट कर रहा है वो square one by one and boom image generate हो चुका है गाइज। ये देखिए ये आर्ट वर्क यहाँ पे जनरेट हो चुका है। चार इमेजेस उसने अलग अलग दे दी है। जो हमने कहा था भाई एक वुडन हाउस होना चाहिए in the middle of lake है, जैसे हमने कहा था वैसे है, और साथ में वहाँ पे एक बोट भी होनी चाहिए, बोट भी दे दिया उसने, क्या बात है। एंड माउंटेन भी होना चाहिए उस लेक के अराउंड, तो ओहो राइट, चारों में भी सेम एज इट इज़ उसने जनरेट करके दिया, बस अलग अलग एंगल से आपको दिखाया है, राइट। अब यहाँ पे मैं इस इमेज को स्क्वायर में नहीं, मैं इसे वाइड स्क्रीन में देखना चाहता हूँ, लाइक हम हमेशा यूज़ करते हैं हमारे जो टेन एटी पी पिक्सल्स के लिए इमेजेस होती है, जैसे कि थंबनेल्स वगैरह के लिए, तो वो इमेज यहाँ पे मैं सिक्सटीन बाई नाइन रेशियो में ले रहा हूँ। And now here you can see that image. Click any one of the image जो आपको रिजल्ट पसंद है। बेसिकली मुझे ये पसंद है तो मैं ये सिलेक्ट करूंगा, अगर ये पसंद है तो ये सिलेक्ट करूंगा, जो भी मुझे पसंद है वो सिलेक्ट करूंगा। And here it is download button, directly download button click करती है, डाउनलोड होगा। And once you download over here guys, look at here, I am going to click on this download image and here it is, you can see image, proper image है, क्वालिटी आप देख सकते हैं। मैं इसको जूम करके भी दिखाता हूँ, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी आ गई है। हालांकि यहाँ पे ये इमेज कमर्शियल यूज़ के लिए नहीं होती, इसलिए उन्होंने उसका उनका लोगो भी डाल दिया है, यहाँ पे वाटरमार्क ऐड कर दिया है। सो इसे रिमूव करने के लिए वैसे एडोबी ने खुद एक टूल बनाया जो कि आप जाकर यूज़ कर सकते हैं Adobe Photoshop के अंदर, जिसके ऊपर मैं जल्दी वीडियो बनाऊंगा, राइट, Generative Fill करके। वैसे Generative Fill यहाँ पे भी है, मैं आपको दिखाऊंगा, डोंट वरी, सब कुछ बताऊंगा। अब ये मैंने आपको एग्जाम्पल बताया, आप जो इमेज चाहिए वो डाउनलोड यहाँ पे कर सकते हैं। फिलहाल मुझे क्या करना है, इस इमेज में कुछ और चीज़ें ऐड करनी है। जैसे ये इमेज जो है ना आर्ट वर्क लग रहा है, मुझे ग्राफिक चाहिए तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, मुझे रियल फोटो चाहिए तो मैं रियल फोटो पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे देखिए रियल फोटो, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ये इमेज अभी आर्ट वर्क लग रहा था, अभी ये रियल फोटो, रियलिस्टिक फोटो जैसा होता है ना, वैसे फोटो यहाँ पे जनरेट करके देगा guys. And three two one and boom, here it is. Now you can check it out, ये रियल फोटो लग रहा है। अब आप देख सकते हैं पहले वो आर्ट वर्क लग रहा था एंड ये रियल फोटो उसने जनरेट किया अभी, देखिए। सो, आपके पास यहाँ पे ढेर सारे और भी ऑप्शंस है, आप यहाँ पे पॉपुलर, कलर, टोन वगैरह सब कुछ चेंज करके देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ और चीज़ें ऐड करनी है तो you can write a continue command. आपको यहाँ पे बर्ड्स ऐड करने हैं स्काई में तो वो भी ऐड कर सकते हैं, show birds in the sky, okay, show birds in the sky ऐसा आप कमांड दे दो, जनरेट बटन पे क्लिक करो, वहाँ पे आपको आगे बर्ड्स इन द स्काई भी ऐड हो जाएगा। मतलब आप इस कमांड को आगे एक्सटेंड कर सकते हैं, फर्दर एक्सटेंड, और आप जितना यहाँ पे प्रॉम्प्ट दोगे, जिस तरह का प्रॉम्प्ट दोगे, ai को काम करना ही है भाई, ये रोबोट है, आप जैसे बोलोगे वैसे काम करते जाएगा। हाँ, बहुत सारे केसेस में एग्जैक्ट आंसर मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है जब आप बहुत कॉम्प्लिकेटेड कमांड देते हो, but here it is, you can see in this image कुछ बर्ड भी उसने ऐड कर दिए, क्या बात है, राइट। सो गाइज आपको आइडिया आ चुका है and let me add one more prompt over here.
So now I am adding another prompt that is future image show city view. City view मुझे चाहिए, future image चाहिए, futuristic image चाहिए with the tallest building having air bridge connectivity with them. Like बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग चाहिए, उसमें कनेक्टिविटी चाहिए ब्रिज का। Okay, and, uh, also with them also create air vehicles around the buildings. Building के आजू बाजू में एयर व्हीकल चाहिए भाई, फ्यूचर, राइट, फ्यूचरिस्टिक इमेज मुझे जनरेट करनी है। Let's see and generate these guys. देखते हैं कैसा रहेगा फ्यूचर, राइट। आपने अलग-अलग फ्यूचरिस्टिक मूवी देखी होगी, राइट, हॉलीवुड की वगैरह, तो उसमें आपने देखा होगा कि भाई बिल्डिंग के अराउंड जो अलग-अलग एयरक्राफ्ट की तरह ही एयर व्हीकल्स रहते हैं। ये देखिए, ओ हो हो हो, इट्स जनरेटेड। जैसे मैंने कहा था ये ब्रिज भी ऊपर दिखाई दे रहा है, क्या बात है। एवरीथिंग, जो इमेज आपको अच्छी लग रही, वन टू, ये देखिए क्या बात है, क्या बात है, ज़बरदस्त, राइट। एंड ये इमेज आपको गूगल पे वगैरह कहीं पे मिलने वाली नहीं है आसानी से गाइज। और ये काम कर रहा है बस Adobe Firefly यहाँ पे, है ना इंटरेस्टिंग। इस बात पे इस वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही में चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसे कंटेंट सीखने के लिए। फिलहाल तो इतना ही नहीं, जैसे एग्जांपल ले लो, जैसे आपको एक दर्द भरी कहानी या फिर आपको किसी के ब्रेकअप के ऊपर पोएम लिखना है, तो उसके लिए एक इमेज चाहिए आपको, भाई पोएम उसके साइड में ऐड करना है आपको, तो ऐसी इमेज चाहिए कि भाई लड़का उदास है एंड, uh, उसका ब्रेकअप हुआ है, तो मैं कुछ यहाँ पे प्रॉम्प्ट लिखता हूँ। तो मैं यहाँ पे प्रॉम्प्ट लिख रहा हूँ, show college boy in the trace because of girlfriend breakup, girlfriend breakup, girlfriend के साथ उसका ब्रेकअप हो गया, looking to the old photos of girlfriend, ऐसा कुछ चाहिए मुझे। एग्जाम्पल के लिए मैंने ये प्रॉम्प्ट लिखा है। आपको जिस पोएम का, आपका जो पोएम का सब्जेक्ट है, बेसिकली आपका जो ऐसे सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड इमेज चाहिए तो आप यहाँ पे ऐसा जनरेट कर सकते हैं। ये मुझे आइडिया देना है बस। So now you don't need to go and check the proper image on Google. यहाँ पे बस प्रॉपर प्रॉम्प्ट, प्रॉपर कमांड देना है। कमांड के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे Adobe Firefly का AI काम करना शुरू कर रहा है। And 3 2 1 boom, here it is your result guys. ओहो, ये देखिए भैया जी बहुत उदास है अपनी गर्लफ्रेंड के, ये क्या है, गर्लफ्रेंड के बाजू में कौन और है <laughs> पता नहीं, AI भाई कुछ भी जनरेट करके दे सकता है। This is also awesome, right. इसका ब्रेकअप हो गया ऐसा लग रहा है, लेकिन इसकी आँख को क्या हो गया पता नहीं। यहाँ पे भी है ये भी, दिस वन इज आल्सो, पीछे से कोई उसको याद आ रहा है लगता है। Okay so guys you can go and download any one image. ये इमेज जो आई है ये रियल फोटोज है, you can get the art work too. अगर आर्ट वर्क चाहिए तो आप आर्ट वर्क भी ले सकते हैं इसका। आपको लगता है कि भाई किसी का फोटो, ये AI जनरेटेड फोटोज है anyway, so no problem at all, you can use anywhere, but commercial use के लिए नहीं। तो यहाँ पे मैंने आर्ट पे क्लिक किया and here it is result art work, right. इस तरह से आ जाएगा guys, you can download these two, right. इस तरह से आप अलग-अलग इमेजेस यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। इंटरेस्टिंग लगा ना guys. Not just that guys, ये तो पहला टूल मैंने आपको बताया टेक्स्ट टू इमेज। यहाँ पे बैक कीजिए टेक्स्ट टू इमेज में, और दूसरा टूल जो कि यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ generative fill, generative fill.
ये जनरेट बटन पे क्लिक कीजिए एंड ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या कर सकता है, background रिमूव कर सकता है, कोड बदल सकता है, कुछ भी बदल सकता है। यहाँ पे देखो कुछ भी ऐड कर सकते हैं आप नया कुछ। Okay, let's see, let's see practically. Upload image पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, look, let's look at this guys now. Upload image पे मैं क्लिक कर रहा हूँ and here it is, I am having this image. मैं ये पहले लेता हूँ, इन मैडम जी को पहले लेता हूँ, ये टेबल पे बैठी है। मैं यहाँ पे background रिमूव करना चाहता हूँ। So for that I am just going to click on this background option. यहाँ पे मैं background रिमूव कर रहा हूँ तो ये background पूरा का पूरा यहाँ पे गायब करेगा। समटाइम्स यहाँ पे कुछ आइडेंटिफाई नहीं हो रही चीज़ें, so you will have brush. आप यहाँ पे जाकर ऐसा, इस पे जाकर ऐसा इसे इरेज भी कर सकते हैं, राइट, इस तरह से। क्लियर। अगेन मुझे background नहीं रिमूव करना है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे, मेरा माउस पॉइंटर देखिए, यहाँ पे ज़रा इमेज प्रॉपर नहीं आया। So what I am going to do, मैं यहाँ पे कुछ ऐड करना चाहता हूँ, तो मैंने इंसर्ट पे क्लिक किया है, ऐड बटन पे यहाँ पे क्लिक है और मैं इस पर ड्रैग करूँगा। इसकी ब्रश साइज बहुत बड़ी आ रही है तो मैं स्क्वायर ब्रैकेट से, स्क्वायर ब्रैकेट से कम करूँगा। स्क्वायर ओपन स्क्वायर ब्रैकेट दबाएंगे तो छोटा हो जाएगा, क्लोज स्क्वायर ब्रैकेट से बड़ी हो जाएगी। यहाँ से भी ब्रश सेटिंग आप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी ब्रश साइज छोटी की और मैंने ड्रैग किया, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर नहीं आया था तो मैंने इतना ही किया एंड मैंने बस जनरेट बटन पे क्लिक किया। कोई कमांड नहीं दी, कुछ नहीं दिया, बस जनरेट। मैंने क्योंकि मुझे ये यहाँ पे ना प्रॉपर नहीं दिख रहा था। सो now जैसे मैं जनरेट करता हूँ, ये कुछ यहाँ पे प्रॉपरली ai काम करना शुरू करेगा एंड कुछ ही सेकंड्स के अंदर उसने कुछ करेक्शन कर दिया। लेकिन ये आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो यहाँ पे अलग आपको मल्टीपल ऑप्शंस भी है जिसमें आपको अलग-अलग दिखाई दे रहा है। फिर भी आप इसको दोबारा ट्राई कर सकते हैं, एक बार सिलेक्ट करके इसमें थोड़े से डॉट तो रह गए हैं, बट ये आइडिया है यहाँ पे कि भाई इसमें मोस्ट ऑफ काम हो गया है। मैं कैंसिल करता हूँ, इसे मैं क्लियर करता हूँ और दोबारा इसके ऊपर मैं यहाँ पे ड्रैग करता हूँ, प्रॉपरली ड्रैग कर रहा हूँ ये पूरा का पूरा section. And now I am going to click it again generate. तो देख सकते हैं आप कुछ ही सेकंड्स के अंदर इस बार इसने प्रॉपरली कर दिया। थोड़ा बहुत और भी ग्लिच है, उसे आप प्रॉपर सिलेक्शन में दोबारा ले सकते हैं। और इसे आपको रखना है तो आप यहाँ पे कीप बटन पे क्लिक करो, नहीं रखना है तो कैंसिल बटन पे क्लिक करो। It is up to you, cancel और क्लियर, राइट। ये पहले मैंने बताया। Background रिमूव करने मैंने आपको बताया था, एक क्लिक से यहाँ पे background रिमूव होता है। Background तो मैंने यहाँ पे रिमूव कर दिया, चलो ये भी रिमूव कर दिया यहाँ पे, लेकिन इस background की जगह मुझे कुछ और ऐड करना है इस background में, राइट। तो यहाँ पे इंसर्ट पे मेरा टैब है, इंसर्ट से ही मैंने ये रिमूव कर दिया यहाँ पे, फिर से इरेजर यहाँ पे घुमा के, बेसिकली ब्रश घुमा के, और यहाँ पे मैंने कमांड टाइप कर दिया, add office background, some employees are working on the computer in the background of this image and background should be with blur effect, right. Let's generate it. देखते हैं इस इमेज में मुझे एक background चाहिए बेसिकली, और वो background में मुझे थोड़ा सा ऑफिस background चाहिए जहाँ पे कुछ एम्प्लॉयज़, एक दो एम्प्लॉय जो भी है काम कर रहे हैं और वो थोड़े से ब्लर में दिखने चाहिए, राइट। ये मैंने इसे कमांड दे दिया है। Three two one and boom guys, इसने background यहाँ पे चेंज कर लिया है। नॉट जस्ट दैट गाइज, हमें ऑप्शंस भी दे दिया है, भाई ये वाला लेना है, ये वाला ले लो। पीछे background देखिए ब्लर है पूरा पूरा, वो हो ऑसम गाइज, ऑसम, राइट।
ये समझ में आपको कैसे करना है? That is called generative fill और ये है ai का कमाल दोस्तों। तो इसीलिए लोग बोल रहे हैं कि भाई सबकी जॉब खतरे में। तो क्यों खतरे में आपको समझ में आया होगा। मैं इसे यहाँ पे generative fill में दोबारा क्लिक कर रहा हूँ, अपलोड इमेज पे जा रहा हूँ, दूसरी इमेज में अपलोड कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं ये जो बिजनेसमैन है उनको ऐड कर दिया है और मैं क्या करूँगा, ये जो शर्ट दिखाई दे रहा है, इनका कोट दिखाई दे रहा है बेसिकली, यहाँ पे मैं ब्रश सेटिंग में जाकर ब्रश की साइज़ कम कर सकता हूँ या ओपन स्क्वायर ब्रैकेट से ब्रश की साइज़ कम करके इनके शर्ट के ऊपर ये कोट है जो इनके ऊपर पूरा पूरा ऐसा ड्रैग करो, पूरा ये गायब करो, पूरा पूरा गायब करो इस तरह से, राइट। और मैंने यहाँ पे लिख दिया ऐड पुलिस जैकेट। मैंने पहले ब्रश से वो ड्रैग कर दिया, इंसर्ट बटन पे क्लिक करके यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक रखना है और ड्रैग किया। उसके बाद add police jacket and generate button पे क्लिक किया है, ढैन टैन, कुछ ही सेकेंड्स के अंदर ढैन टैन, यस, ये जो बिजनेसमैन है ये पुलिसमैन बन गए। क्या बात है गाइस, राइट। इस तरह से आप ऐड कर सकते हैं ढेर सारी चीज़ें। आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए Generative Fill. साथ ही में आपको ट्राई करना चाहिए इसके ढेर सारे और भी ऑप्शन, जैसे आपको अलग-अलग टेक्स्ट इफेक्ट्स मिलेंगे, यहाँ पे आपको जनरेटिव रीकलर मिलेगा, थ्री डी इमेज मिलेगा, एक्सटेंड इमेज मिलेगा, एंड ये आप खुद से ट्राई कर सकते हैं। मेरा काम था आपको आइडिया देना, मैंने तो दे दिया है भाई। Adobe Firefly जो है AI टूल बेसिकली ये बीटा वर्जन में काम कर रहा है। हो सकता है आगे इसमें बहुत सारी इंप्रूवमेंट आएगी एंड मैं टाइम टू टाइम आपको अपडेट देने वाला हूँ। तो अगर आप अपडेट हमेशा लेना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही में अगर आप अपने लाइफ में कुछ करना चाहते हो तो आपको स्किल सीखनी चाहिए, और स्किल सीखना कहाँ से, ये अगर आपका सवाल रहेगा तो मैं आपको बताऊँ, हमने प्लेटफॉर्म लॉन्च किया स्किल कोर्स नाम का एप्लीकेशन, जहाँ पे आप घर बैठे बैठे आईएसओ Certificate के साथ कोर्सेज सीख सकते हैं। बहुत ही कम फीस में आईएसओ Certificate आपको मिलने वाला है, रिपीटेड वीडियोस देख सकते हैं, इन वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं और ढेर सारी चीज़ें वहाँ पे इस एप्लीकेशन में मिलने वाली है। अगर आप इंटरेस्टेड हो हमसे स्किल सीखना, अगर आप अपनी लाइफ में ग्रो करना चाहते हो, कुछ बनना चाहते हो, सक्सेसफुल बनना चाहते हो बेसिकली, तो you need to learn a skill guys. इसी की डिमांड है मार्केट में। आपका ग्रेजुएशन का Certificate जॉब इंटरव्यू के लिए कोई वैल्यू नहीं करता है, आपके पास स्किल होना चाहिए। जैसे आपको एडवांस एक्सेल आना चाहिए, आपको कंप्यूटर हार्डवेयर रिपेयर करना आना चाहिए, आपको कंप्यूटर रिपेयर करना आना चाहिए, आपको आना चाहिए टैली प्राइम, आपको आना चाहिए ढेर सारे और भी कोर्सेज जो मेरे एप्लीकेशन के ऊपर अवेलेबल है। उनमें से कुछ भी आप जो भी इंटरेस्टेड है वो आपको लगता है कि भाई मैं इसमें करियर करना चाहता हूँ, वो आप सीख सकते हैं। फिलहाल तो वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, लोगों को सिखाते रहना और अपना ख्याल रखना। Bye bye guys.